Hey everyone, welcome back to my channel Kshama's Kitchen and Vlogs. कैसे हो आप सारे लोग? Do let me in the comment section. And आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ zucchini fries की रेसिपी। courgette जो होता है लगता बिल्कुल तोरे के जैसा है, थोड़ा सा टेक्सचर खीरे के जैसा होता है एंड आप इसको fries के तरीके से एज ए स्नैक सर्व कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, टेस्टी है एंड बच्चों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है। सो लेट्स बिगिन। इसके लिए हमें एक बैटर रेडी करना है। मैं इसको एगलेस बना रही हूँ, आगे मैं बताऊंगी आप किस चीज़ को एग से रिप्लेस कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है plain plain flour somewhere around two big spoon, उसका हाफ एग्जैक्टली लिया हुआ है कॉर्नफ्लावर। अब यहाँ जो मेजरमेंट है मैंने आप देख सकते हो नॉर्मली रफली डाला हुआ है, बट यहाँ पर जस्ट हाफ करना है। सो एग्जाम्पल अगर आप एक कप मैदा ले रहे हो तो आप उसका हाफ कप जो है कॉर्नफ्लावर ले लें। सॉल्ट टू टेस्ट इसमें डाल देना है, ठीक है, और ज़्यादा नहीं डालना, वाइट चीज़ों में सॉल्ट थोड़ा सा कम लगता है, सो ध्यान रखें उस चीज़ का। वाइट पेपर मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, आप कुटी हुई काली मिर्च भी ले सकते हो या फिर जो नॉर्मल पाउडर आता है फाइन वो भी डाल सकते हो। साथ में मैं यहाँ पर स्मोकी गार्लिक जो होते हैं, गार्लिक ग्रेनुल्स, वो यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। आप फ्रेश चॉप करके भी उसमें ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पेपरिका पाउडर डाला हुआ है यहाँ पर, ऑल्टरनेटिवली आप तीखी मिर्ची भी यूज़ कर सकते हो इफ़ यू वांट स्पाइसी। हल्का सा और फ्लेवर को एनहेंस करने के लिए I added यहाँ पर मिक्स्ड हर्ब्स जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं। अब हम यहाँ पर ठंडे पानी से इसका एक बैटर रेडी कर लेंगे। ठंडा क्यों बोल रही हूँ, जब भी आप बैटर बना रहे हो पक्का, अगर आप गर्म पानी डालोगे तो बैटर जो है पकने लगेगा, राइट। उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही स्टिकी और अजीब सी ग्लू स्टाइल हो जाएगी। फॉर that reason ठंडा पानी लें। और यहाँ पर मेरे पास ब्रेड क्रम्स नहीं था आ, तो उसके जगह मैंने यहाँ पर जो सेमोलिना है वो यूज़ किया हुआ है। आप अगर मैदा का घोल नहीं चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं कि आप अंडे को बीट कर लें, ठीक है, और आप उसमें डिप करके डायरेक्टली जो भी सेमोलिना या ब्रेड क्रम्स ले रहे हैं आप उसमें zucchini को डाल सकते हैं। zucchini को मैंने एज अ fries जो है कट कर लिया था, पील करके अच्छे तरीके से आप देख सकते हो। बैटर में इसको मिक्स किया, अच्छे से कोट किया एंड मैंने इसको सेमोलिना में डिप कर दिया है। Single process I am doing here. आप चाहो, अगर आपको लगता है बैटर पतला है तो आप क्या करें, आ, दो बार इस प्रोसेस को फॉलो करें, ठीक है। पहले ब्रेड क्रम में कोट करें, ब्रेड क्रम या सेमोलिना जो भी आप ले रहे हैं, then मैदा में डालें, then उसको फिर से कोट करें, जिससे कि एक आपको थिक लेयर मिल जाए zucchini के ऊपर। और इस तरीके से मैंने इसको सबको कोट करके रख लिया है। zucchini को थोड़ी देर के लिए रेस्ट करा दें, जिससे कि जो भी आपने बैटर यूज़ किया है वो अच्छी तरीके से सेट हो जाए zucchini के ऊपर। यहाँ पर मैंने जो कढ़ाई है उसको गर्म होने रख दिया था ऑयल के साथ में, और जो zucchini fries हैं उसको हम अब फ्राई करना स्टार्ट करेंगे।
बहुत तेज़ आंच पर हमें इसको नहीं करना है, अदरवाइज़ जल जाएगा। तो और बहुत ज़्यादा बारी स्टिर भी नहीं करना है। तो मैं यहाँ पर जो है जो चमीटा होता है, टोंग जो होता है, वो यूज़ कर रही हूँ, जिससे कि जो fries हैं वो टूटे नहीं। और इसका जो टेक्सचर होगा ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होगा एंड सेमोलिना जो हमने यूज़ किया उसके चलते और ज़्यादा कुरकुरा हो गया है। But when you will break it you will see the juicy texture and यही एक बहुत अच्छा अगर आप चाहते हो कि किस तरीके का fries दिखना चाहिए, अगर इस तरीके का टेक्सचर आ रहा है it means it's done and बहुत ही परफेक्ट तरीके से बन करके रेडी हुआ है। एंड इसी तरीके से मैं सारे zucchini फ्राई बना करके रेडी कर लेती हूँ। काइंड ऑफ ये आप बोल सकते हो पोटैटो fries का ऑल्टरनेटिव है। बच्चों को अगर fries देना है तो आप definitely you can give this and आप ऑल्टरनेटिवली इसके साथ में किसी भी चीज़ का बना सकते हो। Ravi suggested me egg plant का भी fries आप बना सकते हो एंड ट्रस्ट मी बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि उसका भी जो टेक्सचर होता है वो जूसी होता है। So do try it. And इसको मैं सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप एंड जो नॉर्मल जो डिप आता है नैंडोस का उसके साथ में। आप हरी चटनी, इमली की चटनी किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा एंड Healthy ऑप्शन है। अगर अच्छा लगे तो मेक श्योर आप ट्राई करें एंड uh, अपने जो भी फीडबैक हैं वो कमेंट सेक्शन में शेयर करें। एंड कोई भी और रिक्वेस्ट हो इस तरीके की तो do let me in the comment section, I will definitely make a video on that. So आज के लिए बस इतना ही। अगर अच्छा लगा है तो make sure hit the like button and I will see you all in the next one. Till then bye bye, take care.